Hi friends, this is Muhammad Talha. तो दोस्तों ये हमारा लेसन नंबर 7.4 है, जिसके अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ, कुछ टिप्स शेयर करने वाला हूँ कि जब भी आप कोई web hosting service बाय करें, 8 things to consider when buying a web hosting service. तो दोस्तों मेक श्योर कि आप इस वीडियो को लास्ट तक वॉच कीजिएगा ताकि आपको एक वेब होस्ट अच्छी web hosting कंपनी के बारे में अंदाज़ा हो चक-, हो सके। तो दोस्तों लेसन नंबर 7.4 की तरफ बढ़ने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं, अगर आप WordPress बिगनर हैं, WordPress सीखना चाहते हैं तो मेक श्योर दोस्तों कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को भी दबा दें ताकि जब भी मेरी कोई वीडियो अपलोड हो तो सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो दोस्तों बढ़ते हैं लेसन नंबर 7.4 की तरफ। तो दोस्तों आपको क्या करना है, जब भी आप कोई web hosting service बाय करते हैं तो आप उसके Reviews चेक करते हैं, उसके जो है आ, बहुत सारी फीचर्स हैं, बेनिफिट्स हैं, तो आप सारी चीज़ें शेयर करते हैं। तो मैं जो है सारी चीज़ें जो है इस वीडियो के अंदर कवर करने वाला हूं, तो मेक श्योर दोस्तों कि आप इस वीडियो को लास्ट तक वॉच कीजिएगा। तो दोस्तों पहली टिप्स आपके साथ शेयर करता चलूँ वो है SSD। जब भी आप कोई web hosting बाय करें तो आपको जो है पहली चीज़ें कंसिडर करनी है, तो ये नंबरिंग नहीं है लेकिन मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ SSD, Solid State Drive। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं, unlike an HDD there is no physical disk spinning inside, the data is all stored on microchips. SSD is much faster than HDD. HDD मतलब दोस्तों हार्ड डिस्क ड्राइव, जैसे कि हमारे कंप्यूटर में इस्तेमाल होती है। लेकिन अब जो है दोस्तों टेक्नोलॉजी अब जो है एक हाई लेवल पर जा रही है, तो दोस्तों SDD ने उसको, SSD ने जो है दोस्तों उसको रिप्लेस कर दिया, यानी HDD को, हार्ड डिस्क ड्राइव को उसने रिप्लेस कर दिया। Solid State Drive दोस्तों अब जो है वो कंप्यूटर के अंदर इस्तेमाल हो रही है। तो बेसिकली होती क्या है, वो Storage की एक डिवाइस है और जो है जल्दी जो है यानी फास्ट जो है वो स्टोर करती हैं चीज़ें। इसी तरह दोस्तों ट्रांसफ़र के लिए भी बहुत जल्दी इस्तेमाल होती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं the data is all stored on microchips. तो दोस्तों माइक्रोचिप्स में जो है ये सारा काम होता है। और जो है इसको सिंपल वे में समझ लेते हैं कि Solid State Drive जो है वो much faster than HDD जो हमारे कंप्यूटर में इस्तेमाल होती है, तो इसको ज़्यादा हमें समझने की ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों इसके साथ साथ दूसरी चीज़ मैं आपको बताता चलूँ, जब भी आप कोई web hosting service जो है बाय करने लगे, Storage कैपेसिटी, यानी आप जो है जो भी web hosting service बाय कर रहे हैं तो दोस्तों आपको जो है Storage उसकी चेक करनी है, यानी उसके जो फीचर्स आपको प्रोवाइड करेगा तो दोस्तों उसके अंदर Storage मुझे कितनी मिलती है। इसी तरह दोस्तों अगर आपकी वेब, क्योंकि दोस्तों अगर आपकी वेबसाइट के विजिटर्स जो है वो बढ़ते गए बढ़ते गए तो आपकी अगर Storage कम हुई तो आपका जो है सर्वर जो है वो डाउन हो जाएगा। वो जो है दोस्तों बेसिकली प्लान्स और जो है प्राइसिंग के ऊपर भी डिपेंड बहुत ज़्यादा करती है। तो दोस्तों Storage जो है आपको मिनिमम जो है वो फिफ्टीन जी बी, टेन जी बी तो होनी चाहिए जब भी आप कोई web hosting service बाय करें। तो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो के अंदर जो है मैं आपके साथ जो है छः ऐसी web hosting, budget web hosting जो है आपके साथ शेयर करूंगा, उनका जो है बेसिकली कंपैरिजन आपके सामने लेकर आऊँगा। सारी चीज़ें दोस्तों उसके साथ उसके अंदर जो है मैं कंपेयर करूंगा, plans and pricing, support and reviews, उसके साथ साथ दोस्तों फीचर्स के बारे में डिस्कस करूंगा और इसके साथ साथ और भी चीज़ें प्रॉज एंड कॉन्स के बारे में आपके साथ डिस्कस करूंगा। तो मेक श्योर दोस्तों कि आप इस चैनल के साथ जुड़े रहें। दोस्तों तीसरी चीज़ अगर बात कर लें तो वो है Support.
दोस्तों Support जो है दोस्तों वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आपको इसको एक तरीके से जो है फर्स्ट प्रायोरिटी देनी है, क्योंकि दोस्तों जब टेक्निकल इश्यूज़ आते हैं ना, जाहिर सी बात है सबको जो है सब चीज़ें पता नहीं होती टेक्निकल इश्यूज़ के बारे में कि भाई सर्वर डाउन हो रहा है, क्या चल रहा है, क्या मामला हो रहा है, अप टाइम डाउन टाइम, तो ये सारा जो है हमें कंसिडर करना है। Support जो है दोस्तों हमें किस तरह वेब वेबसाइट को वेब होस्टिंग यानी web hosting service को जो है डोमेन के साथ कनेक्ट करना है, और इसके साथ अगर बहुत सारी चीज़ें दोस्तों ज़रूरी होती हैं जब भी आप जो है नई नई जो है आप web hosting ख़रीदते हैं तो उसके लिए आपको जो है Support होना चाहिए। तो दोस्तों जो भी अच्छी होस्टिंग कंपनी होगी तो वो जो है दोस्तों बेसिकली 24 घंटे जो है पूरे के पूरे जो है आपको हफ्ते में जो है प्रोवाइड करते हैं support, so that you can get your business back online if something goes wrong. तो दोस्तों इसको इस चीज़ को जो है Support को यानी दोस्तों आपको जो है बहुत ही ज़्यादा कंसिडर करना है जब भी आप कोई web hosting service बाय करें, वरना आपको दोस्तों बहुत सारी प्रॉब्लम आनी आनी शुरू हो जाएंगी। दोस्तों Support में सबसे पहले आपको क्या देखना है, लाइव चैट। लाइव चैट को आपको जो है बहुत ज़्यादा कंसिडर करना है, क्योंकि मेरे साथ ही बाज़ औक़ात जो है मैं जाहिर सी बात है मेरा तो काम ही यही है वेबसाइट का डिज़ाइन करना, तो मैं अगर मेरे साथ कोई इशू होता है तो मैं जो है फ़ौरन लाइव चैट के थ्रू जो है आ, मैं जो है साइट ग्राउंड web hosting इस्तेमाल करता हूँ, तो उसके जो है लाइव चैट Support है, तो मैं ईजीली जो है दोस्तों उनके साथ कॉन्टैक्ट कर सकता हूँ, वो जो है मेरे इश्यूज़ जो हैं वो ज़्यादा अच्छी तरीके से रिजॉल्व कर सकते हैं। तो दोस्तों मेक श्योर कि आप इस Support को जो है फर्स्ट प्रायोरिटी पे रखें। इसी के साथ साथ दोस्तों Reviews, Reviews भी दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है। Choose web hosting service that has at least overall four plus star ratings and good customer support. तो दोस्तों आप मेक श्योर दोस्तों जो भी आप web hosting service बाय कर रहे हैं कि वो अपने कस्टमर के साथ किस तरह बिहेव करते हैं, किस तरह रिएक्ट करते हैं, उनकी जो है प्रॉब्लम्स क्यूरीज को सॉल्व कर भी रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। तो दोस्तों मेक श्योर कि आप Reviews को भी जो है अच्छी तरीके से पढ़ लें। इसी के साथ साथ दोस्तों बैकअप्स, कि बहुत सारी कंपनीज जो है वो बैकअप्स प्रोवाइड करती हैं, जैसे साइट ग्राउंड हो गई, ड्रीम होस्ट हो गई, इसी के साथ साथ फास्ट कॉमेट हो गई। तो दोस्तों ये जो है बेसिकली आपको जो है डेली बैकअप्स बैकअप्स जो है वो प्रोवाइड करते हैं। अगर कोई दोस्तों मसला हो गया, कोई भी टेक्निकल इशू आ गया, अगर आपकी वेबसाइट जो है वो बंद हो गई या कुछ भी मसला आ गया दोस्तों, तो आपके पास बैकअप होना ज़रूरी है। दोस्तों कंपनीज़ जो है web hosting companies भी बैकअप प्रोवाइड करती हैं, और इसी के साथ साथ जो है आप प्लगइन्स इंस्टॉल करके, अब ड्राफ्ट प्लस करके एक प्लगइन आता है तो आप वो इंस्टॉल करके जो है गूगल ड्राइव ड्रॉप बॉक्स के अंदर डायरेक्ट जो है दोस्तों वेबसाइट का बैकअप ले सकते हैं। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं backups are critical service you should receive from hosting provider. तो दोस्तों सारी जो है web hosting कंपनी ये जो है बैकअप्स की सर्विस प्रोवाइड नहीं कर सक करती। Not all hosting companies offer this service as part of your bundle. तो दोस्तों जो भी web hosting companies के जो भी प्लान्स एंड प्राइसिंग है वो भी जो है दोस्तों आपको ध्यान में रखना है कि कौन सी जो है कौन से प्लान पे हमें क्या क्या चीज़ें मिल रही हैं।
तो दोस्तों स्केलेबिलिटी, स्केलेबिलिटी दोस्तों ये एक चीज़ है, जैसे कि आप इधर पढ़ सकते हैं, you need hosting provider you can organically grow with as your business and subsequent web traffic increases. तो दोस्तों आपको क्या करना है, स्विच नहीं करना कि आप भाई कभी एक web hosting से जो है दूसरी web hosting में जा रहे हैं, दूसरी तीसरी में जा रहे हैं कि भाई इधर मज़ा नहीं आ रहा है, इधर कोई चीज़ समझ में नहीं आ रही। तो ये चीज़ दोस्तों आपको नहीं करनी। आपको स्केलेबिलिटी, आपको जब web hosting service choose कर रहे हो उस वक्त ही आपको ध्यान में रखना है कि मैं अब जो है इसके साथ स्टिक होना। अगर कोई मसला हो तो आप उसको चेंज कर सकते हैं। वैसे अगर आप कोई बड़ा बिजनेस करना चाह रहे हैं तो मेक श्योर दोस्तों कि आपको एक ही web hosting service के साथ, यानी एक ही web hosting कंपनी के साथ दोस्तों अटके रहना है एक तरीके से, तो ताकि आप जो है अपने बिजनेस को स्केल कर सकें अच्छी तरीके से। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं बैंडविड्थ की। जैसे कि आप इधर पढ़ सकते हैं, the quality and level of traffic and data allowed to travel and transfer between your site users and the internet. तो दोस्तों बैंडविड्थ होता क्या है? तो बैंडविड्थ दोस्तों बेसिकली होता यह है कि कितनी स्पीड से दोस्तों डाटा ट्रांसफ़र हो रहा है आपकी वेबसाइट के और यूज़र्स के दरमियान। इसको सिंपल वे में समझ लेते हैं। तो दोस्तों उसके लिए क्या होता है, आपको जो है ज़्यादा बैंडविड्थ होती है, कोई जो है अनमीटर्ड के नाम से भी होता है, लेकिन अनमीटर्ड अनलिमिटेड जो है वो बैंडविड्थ इस्तेमाल नहीं होता, उसके अंदर स्पीड भी कंसिडर होती है। तो बहुत सारी चीज़ें उसके अंदर बैंडविड्थ के अंदर आती हैं। इसको एक तरीके से और समझ लेते हैं कि आपकी वेबसाइट पर कितने विजिट्स जो है वो मंथली हो सकते हैं। इसी के साथ साथ दोस्तों जो हमारी लास्ट जो मैं आपको बताने वाला हूँ, जो लास्ट जो आपको टिप जो है जो आपको कंसिडर करनी है वो है प्लान्स एंड प्राइसिंग। जब भी आप दोस्तों कोई web hosting service बाय करें तो मेक श्योर दोस्तों कि आपके बजट के अंदर हो, ये ना हो कि आपका बजट है नहीं। होता क्या है कि बेसिकली अभी नेक्स्ट वीडियो के अंदर आपको ये सारी चीज़ें अच्छी तरीके से समझ समझा सकूँगा। तो होता क्या है दोस्तों कि बहुत सारी वो web hosting जो है, तकरीबन सब web hosting जो है ईयरली जो है ना उस पर जो है डिस्काउंट डिस्काउंट जो है वो प्रोवाइड करती है, लेकिन जो है दोस्तों जैसी वो रिन्यूअल पर आता है वो उसका प्राइस जो है दोस्तों वो हाई हो जाता है। अब जैसे दोस्तों जो है साइट ग्राउंड जो है जैसे वो six point nine nine dollar per month जो है वो चार्ज कर रहा है, अब उसका रिन्यूअल प्राइस जो है दोस्तों वो पहुंच जाता है nine point nine nine dollar. तो दोस्तों आपको प्लान एंड प्राइसिंग भी जो है कंसिडर करना है जब भी आप कोई web hosting service बाय करें। इसके बारे में दोस्तों हम जो है नेक्स्ट वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। छः ऐसी web hosting सर्विसेज मैं आपके सामने लेकर आऊँगा कंपनीज और उनका कंपैरिजन दोस्तों ए टू जेड कंपैरिजन आपके सामने लेकर आऊँगा, प्लान्स एंड प्राइसिंग से लेकर Support एंड Reviews से लेकर की features, pros pros and cons से लेकर दोस्तों सब चीज़ें आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ। तो दोस्तों मेक श्योर कि आप इस चैनल के साथ जुड़े रहें। तो दोस्तों ये थी हमारी आर्ट जो मैंने आपके साथ टिप्स जो है एक तरीके से शेयर की। जब भी आप कोई web hosting service बाय करें तो मेक श्योर कि आप इन चीज़ों को कंसिडर करें। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो मेक श्योर दोस्तों कि आप इसको लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। और अगर आप WordPress बिगनर हैं, WordPress सीखना चाहते हैं तो मेक श्योर दोस्तों कि आप इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को भी दबा दें ताकि जब भी मेरी कोई वीडियो अपलोड हो तो सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो दोस्तों जब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं नेक्स्ट लेसन में।